हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक. आज का टॉपिक है हमारा फाइनेंशियल Formula Quarter, यानी कि आज हम Excel का वीडियो बना रहे हैं जिसमें हम Quarter फॉर्मूले को, यानी कि Quarter कैसे निकालते हैं Excel फॉर्मूले से, वो डिस्कस करने वाले हैं। और इसके लिए बेसिकली जो भी फॉर्मूले यूज़ होंगे उसको हम एक्सप्लेन करेंगे पूरी तरह से कि किस तरीके से Excel में यूज़ किया जाता है उनको, ठीक है। तो मेरा नाम है गोविंद और आप देख रहे हैं ComTutor। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। जो टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं वो बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम्स आती हैं Excel में एक्चुअली, कि जो फाइनेंशियल Formula है, मतलब जो लोग फाइनेंस या एपी टीम या बिलिंग टीम कुछ भी जो भी उनसे रिलेटेड है, उनसे जुड़ा हुआ है, वो लोग Excel में Quarter के अकॉर्डिंग काम करते हैं। यानी उनका जो फाइनेंशियल ईयर है वो April से स्टार्ट होता है एंड मार्च पे ख़त्म होता है, तो मार्च क्लोजिंग होती है। वहीं जो इंडिया के बाहर जो Quarter चलता है वो जनवरी से स्टार्ट होता है। तो हमारा जो कैलकुलेशन है वो फाइनेंशियल ईयर पे बेस्ड है, यानी कि हम जितनी भी कैलकुलेशन करेंगे वो April ऑनवर्ड से स्टार्ट होंगी एंड गोइंग थ्रू वो मार्च पे जाके क्लोज होंगी। तो इस तरीके से हमारी फाइनेंशियल ईयर चलती है। तो इसी में मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं, उन्होंने मेरे को बोला था कि यार फाइनेंशियल शीट के अंदर ही Quarter को निकालने में बड़ी दिक्कत होती है, Quarter जो है उनको मैनुअली चेक करके लिखना पड़ता है, तो इसका Formula क्या है। तो मैंने सोचा कि मेरे सब्सक्राइबर को भी ये प्रॉब्लम आ सकती है, तो उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। वैसे उनको मैं Formula ऑलरेडी दे चुका हूँ, बट आप लोगों के साथ भी शेयर करना ज़रूरी है, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। तो ये है मेरी कंप्यूटर स्क्रीन और अब हम चलते हैं अपनी Excel शीट पर। तो ये देखिए, ये मैंने कुछ Excel शीट बनाई है और इसमें हम कुछ Quarter का Formula इस तरह से यहाँ सर्च करने वाले हैं। यहाँ पे ऑलरेडी मैंने किया हुआ है, मैं इनको डिलीट कर देता हूँ अभी, और फिर जब इसको हम कैलकुलेट करेंगे तब धीरे-धीरे आपको कैलकुलेट करके मैं बताऊंगा कि कैसे हम इसको कैलकुलेट करने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो देखिए दोस्तों, जो Quarter आपको कैलकुलेट करना होता है Excel शीट में वो बेस्ड होता है किसी डेट पर। विदाउट डेट आप कैसे पता करोगे कि कौन सा Quarter है। जैसे कि हम बात करें आज की, आज अगर तेरह अगस्त है, तेरह अगस्त 2023 की डेट है, तो इसका जो Quarter हुआ वो तेरह अगस्त पे डिपेंड करता है कि जो अगस्त है वो कौन से Quarter में फॉल करता है। बेसिकली देखो, पूरे साल में बारह महीने होते हैं और बारह महीनों में चार Quarter होते हैं तीन तीन महीनों के। तो अगर जनवरी से स्टार्ट करें तो जनवरी, फरवरी, मार्च, इन तीन महीने का एक Quarter बनता है। और अगर हम April से स्टार्ट करें तो April, मई, जून, इन तीन महीनों का पहला Quarter यानी एक Quarter बनता है। तो इसी तरह से आगे डेट बढ़ती रहती है। अभी जो मैं Quarter आपको बता रहा हूं वो जनवरी के बेस पे बता रहा हूं कि जनवरी, फरवरी, मार्च का पहला Quarter है, तो उसके अकॉर्डिंग हम कैलकुलेट करने वाले हैं। April वाला भी बताऊंगा, लास्ट में। पहले आप इस फॉर्मूले को, बेसिक फॉर्मूले को समझिए, तो April वाला थोड़ा सा एडवांस होने वाला है तो उसको लास्ट में बताऊंगा। चलिए देखते हैं कैसे। तो सबसे पहला जो फॉर्मूला है हमारा स्टार्ट हो रहा है यहाँ से। सबसे पहले हमें मंथ निकालना होता है। तो जैसे कि यहाँ पर अगर हमने कोई डेट लिखी है तो इन डेट को हमें मंथ में कन्वर्ट करना होगा। जैसे कि थर्टी फर्स्ट जनवरी है तो मैं इसको मंथ में कन्वर्ट करता हूँ, इक्वल टू मंथ का फॉर्मूला उठाएंगे, सीरियल नंबर में मतलब वो सीरियल नंबर दीजिए मंथ का और एंटर कीजिए तो आपको मिल गया फर्स्ट, यानी कि ये जनवरी का मंथ है। इस तरह से आप देखेंगे ये दिसंबर का मंथ है यानी बारहवां मंथ, ये फरवरी का है यानी दूसरा मंथ है। तो इस तरीके से ये हमें मंथ जो है काउंट करके मिल गया। लेकिन जो मंथ हमें मिला है, जैसे कि मैंने बताया कि एक साल में लगभग लगभग टोटल आपके चार Quarter होते हैं, तो चार Quarter है तो एक Quarter में आपके तीन महीने हैं, ठीक है। तो तीन महीने हैं तो आपको अब यहाँ पर इस काउंटिंग को थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा कि ये जो मंथ है इसको डिवाइड करना पड़ेगा थ्री से ताकि आपको Quarter मिल सके। तो हम डिवाइड करते हैं थ्री तो और देखते हैं क्या आता है। ये हमें डेट मिल गई, तो इस डेट का फॉर्मेट मैं यहाँ से चेंज कर लेता हूँ जाकर और इसको नंबर में या फिर जनरल फॉर्मेट एक कर देते हैं, ठीक है। ये जनरल फॉर्मेट आ गया और जो इसके पीछे इतने सारे ये पॉइंट्स लगे हुए हैं वो आप हटा भी सकते हैं या नहीं भी हटा सकते, आपकी मर्जी है। अब ये एक हमें नंबर मिल गया, बट जो ये नंबर है पॉइंट्स में आ रहा है तो इसको हमें राउंड अप करना पड़ेगा ताकि राउंड अप होके हमें एक, एक कॉमन सा नंबर मिल जाए, ठीक है। तो मैं फिर से फॉर्मूले पे जाता हूँ और इससे पहले लगाता हूँ राउंड अप का फॉर्मूला। राउंड अप यानी 0.3 था तो 0.3 को वो 1 हमें दिखाएगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा हमने डाला, कोमा डाला, नंबर ऑफ डिजिट्स पूछ रहा है कि कितने नंबर आपको चाहिए डिजिट, मतलब पॉइंट के बाद कितने नंबर चाहिए। तो मैं यहाँ डाल देता हूँ जीरो, मेरे को एक भी नंबर नहीं चाहिए, और इस फॉर्मूले को क्लोज करके एंटर कर देता हूँ। तो देखो वो जो 0.333 करके हमें आंसर मिला था वो वन में कन्वर्ट हो गया। और इसी तरह हम नीचे अगर कॉपी पेस्ट इस फॉर्मूले को करते हैं तो उसने वो थ्री से डिवाइड करके Quarter निकाल के हमें दे दिए हैं कि जो दिसंबर है वो आपका लास्ट यानी फोर्थ Quarter है, और जो जनवरी है वो आपका फर्स्ट Quarter है, और फरवरी है वो भी फर्स्ट Quarter है। और फरवरी की जगह मैं यहाँ पे कुछ और डेट डाल देता हूँ। सपोज मैंने डाल दी मार्च की डेट, फर्स्ट मार्च 2022, तो आप देखेंगे कि वो भी जो है फर्स्ट Quarter में आ रहा है। और अगर मैं April की डालता हूँ या मई की डालता हूँ तो वो दूसरे Quarter में जंप हो जाएंगे इस तरह से, ठीक है। तो ये Quarter हमें मिल चुके हैं, बट ये जनवरी से कैलकुलेट हो रहे हैं सारे के सारे Quarter. अब सेम चीज अगर आपको इसमें कोई टेक्स्ट ऐड करना है तो कैसे करेंगे। तो यहाँ तक तो फॉर्मूला आपको क्लियर हो गया कैसे करना है। अब इस फॉर्मूले में, इस फॉर्मूले को मैं यहाँ पर पेस्ट करता हूँ नीचे, सेम आंसर हमें मिल रहा है। अब यहाँ पर हम इस फॉर्मूले में ऐड करेंगे कुछ टेक्स्ट, जैसे कि आपको quarter के लिए क्यू ऐड करना है, quarter ऐड करना है, कुछ भी ऐड करना है, तो उसको हम पहले टाइप करेंगे यहाँ पे कि डबल कोटेशन में क्यू, इस तरह से डबल कोटेशन में हमने क्यू टाइप किया, उसके बाद हम एंड लगाएंगे ताकि वो इसके अंदर आ जाए, ठीक है। और एंटर करेंगे तो आप देखोगे Q one, Q four, Q one, इस तरह से ये सब इसने काउंट करके दे दिया है। और अगर मैं यहाँ पे डेट चेंज करूँ, मान लीजिए मैं यहाँ पर ले लेता हूँ चार चार दो हज़ार तेईस, तो देखो वो क्यू टू हो गया है, ठीक है। अब वही सेम चीज़ है, मैं नीचे आता हूँ, नीचे भी मैंने कुछ इस तरह से वो करके आपको लगाया हुआ है। अगर आपको quarter के साथ साथ इसको हम नीचे पेस्ट करते हैं, Formula, Formula वही रहेगा, उसमें हम टेक्स्ट ऐड करते रहेंगे आगे के लिए। इस फॉर्मूले के साथ साथ अगर उसमें आपको ईयर भी लगाना है, ठीक है, ईयर भी ऐड करना है, जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे 2023 है, 21 है, 22 है, ईयर भी ऐड करना है तो वो भी यहाँ पर ऐड हो जाएगा इजीली। आपने Formula लिया, ठीक है, और उसके बाद हमने स्टार्टिंग में क्यू ऐड किया और अब हम एंड लगाकर, या फिर आप कॉन्कैटिनेट भी यूज कर सकते हैं एंड की जगह पे, तो हमने एंड लगाया, फिर डबल कोटेशन में हमने डैश लगाया दोनों तरफ, उसके बाद फिर से एंड लगाया और अब हम देंगे ईयर, ठीक है। तो ईयर का Formula लगाया हमने, ईयर आ गया, और डेट जो है वो यहाँ से हम दे देंगे, ये वाला जो है डेट का Formula हो जाएगा, और इसको क्लोज करके हम एंटर कर देंगे। तो आप देखोगे हमारे पास जो है पूरा का पूरा ईयर आ गया, Quarter 1 2023, Quarter 4 2021, Quarter 1 2022, इस तरीके से। तो इस ऐसे हम इसको और एक्सपेंड कर सकते हैं, और भी ज़्यादा बड़ा या यूनिक Formula बना सकते हैं एक्सपेंड करते हुए। तो यही सेम चीज़ मान लीजिए अब आपको जो Formula है उसमें ईयर इतना बड़ा नहीं चाहिए, शॉर्टकट में ईयर चाहिए, मतलब छोटा चाहिए, 23, 21, 22 इस तरीके से, तो हम उसको भी छोटा कर सकते हैं। अब मैं ऊपर वाला Formula ले लेता हूँ, यहाँ पे डालता हूँ, ये रहेगा। अब इसको एडिट करते हैं, इस फॉर्मूले में भी अब हम डालेंगे एंड और डबल कोटेशन में छोटा वाला कोटेशन यानी एक सिंगल हाइफन डालेंगे, ठीक है, और फिर से डालेंगे एंड और फिर लेंगे टेक्स्ट। टेक्स्ट के फॉर्मूले में आपने देखा होगा उसमें एक ईयर का होता है और वैल्यू डालेंगे ये वाली, और जो इसका फॉर्मेट है, ठीक है ना, फॉर्मेट हम देंगे वाई वाई करके और एंटर। तो आप देखेंगे Quarter 1 है 2023 का, 2021 का और 2022 का, तो इस तरीके से ये quarter हमें मिल रहा है, ठीक है। तो ये देखा आपने, यहाँ पे हमने जो quarter निकाले ये जनवरी के बेस पे है सारे। अब आपको जिस भी फॉर्मेट में चाहिए, क्यू वन दो हज़ार तेईस बड़ा वाला, छोटा वाला, या फिर Q one, Q four, Q two दिखाना है वो वाला, इस तरीके से आप उसमें जो है एंड के अकॉर्डिंग फॉर्मूले ऐड कर सकते हैं, ठीक है। बट अब हम चलते हैं कि अगर आप Formula जो है April से स्टार्ट करते हैं अपना quarter, तो क्या होगा। तो यहाँ पर सेम चीज होगी हमारी, इक्वल टू सबसे पहले हम मंथ कैलकुलेट करेंगे। मंथ कौन सा है, इस डेट का, तो मंथ हो गया फर्स्ट। वही सेम चीज फिर इसको हम डिवाइड करेंगे थ्री से ताकि हमें quarter का नंबर पता चल सके। तो डिवाइड बाई थ्री किया, ज़ीरो आ गया, क्योंकि अभी हमने जो है सारे के सारे वो पॉइंट हटाए हुए हैं, ये देखो, तो ज़ीरो मिल गया हमें, यानी ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री मिल गया हमें। और अब इसको हम राउंड अप करने वाले हैं, तो यहाँ पे हम जाएंगे राउंड अप, राउंड अप में आए और कॉमा डाल के ज़ीरो डाल दिया, यानी कि पॉइंट के बाद कोई भी नंबर हमें नहीं चाहिए। Formula क्लोज करके एंटर करेंगे तो हम देखेंगे हमें नंबर मिल गया वन। अब आप चाहे तो यहाँ से ये जो पॉइंट्स हैं वो हटा सकते हैं। तो वन मिल गया हमें, नीचे आएंगे सब में डालेंगे फोर और टू। तो देख सकते हो जो April है, तीस April, उसने जो है सेकंड quarter में हमें दिखाया है, जो बेसिकली फर्स्ट quarter होना चाहिए। तो इसको अभी इम्प्रोवाइज करते हैं हम। तो इस फॉर्मूले में हम क्या करेंगे, जो भी वैल्यू हमें मिल रही है, सपोज अगर उसने दिसंबर को फोर्थ quarter दिखाया है तो हम उसमें से वन माइनस कर देंगे, तो क्या होगा, फोर की जगह हमें थ्री दिखाएगा। सेम चीज बाकी जगह पर भी होगी, जो हाँ जहाँ पे हमें थ्री दिखाएगा वहाँ पे टू दिखाएगा, जहाँ पे हमें वन दिखा रहा है वहाँ पे हमें ज़ीरो दिखाएगा, और जहाँ पे हमें फोर दिखा रहा है वहाँ पे हमें थ्री दिखाएगा। तो इस तरीके से हम उसमें से वन माइनस कर देंगे। जैसे कि भी मैं यहाँ पे करता हूँ, माइनस वन किया मैंने तो ये ज़ीरो आ गया, यहाँ पे देखेंगे फोर आ गया, थ्री आ गया, और यहाँ पे टू की जगह वन आ गया। तो सारी चीज़ें तो ठीक हो रही है हमारे साथ, बट जो ज़ीरो है ना वो ज़ीरो नहीं आना चाहिए, वो फोर आना चाहिए। समझ रहे हो क्यों आना चाहिए? क्योंकि वो जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, तो दिसंबर के बाद जो लास्ट quarter हमारा बचता है, अगर April से स्टार्ट करते हैं हम quarter को, तो जनवरी फरवरी मार्च का जो quarter है वो फोर्थ quarter बनेगा, नहीं लास्ट quarter बचेगा। तो यहाँ पर तो ज़ीरो आ गया। तो अब हम एक काम करेंगे, इफ कंडीशन इसमें डाल देंगे कि अगर वैल्यू ज़ीरो आती है तो हमें ज़ीरो की जगह फोर दिखा दे, बाकी सब Formula सेम रहेगा, इंटैक्ट रहेगा। तो हम इस फॉर्मूले को जो है कॉपी कर लेते हैं, पूरे फॉर्मूले को, सिर्फ Formula कॉपी करेंगे, और इस फॉर्मूले की जगह पे अब हम यहाँ पे टाइप करेंगे इफ, लॉजिकल टेक्स्ट पूछ रहा है वो, तो लॉजिकल टेस्ट हमारा हुआ ये पूरा का पूरा Formula. अगर ये लॉजिकल टेस्ट डाल दिया हमने पूरा, लॉजिकल टेस्ट की वैल्यू आ रही है ज़ीरो, और हम उसको बोल रहे हैं अगर ये लॉजिकल टेस्ट इक्वल टू ज़ीरो हुआ, ठीक है, मैंने वही टाइप किया वहां पे, अगर ये लॉजिकल टेस्ट इक्वल टू ज़ीरो हुआ देन हम कोमा डालेंगे। तो हमसे पूछ रहा है वैल्यू इफ ट्रू, तो ट्रू क्या देना चाहिए अगर ये इक्वेशन सच साबित होती है, ठीक है ना, इफ़ कंडीशन की मैंने और भी वीडियोस बनाई हुई है, वो वहाँ से देख लेना लॉजिकल टेस्ट क्या होते हैं, किस तरह से उसमें क्वेश्चन पुट करते हैं और किस तरह से उसमें आंसर पुट करते हैं। मैंने पूरी वीडियो डिटेल में बनाई हुई है, वहाँ से जाके देख लेना, आपको पूरा अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो अभी हम यहाँ दिखा रहे हैं वैल्यू इफ़ ट्रू, अगर ट्रू होती है ये लॉजिकल फंक्शन तो क्या आना चाहिए, तो मैं उसको बोलूँगा भैया फोर आना चाहिए। मैं यहाँ पे फोर डाल रहा हूँ, फोर दिखाना चाहिए, जीरो नहीं दिखाना चाहिए, तो वो जीरो को रिप्लेस करेगा फोर से, फोर आ गया। और फिर फॉल्स, अगर फॉल्स होती है, अगर जीरो नहीं आता है तब क्या दिखाएं, वो भी क्वेश्चन है उसका। तो मैं बोलूंगा भैया अगर जीरो नहीं आता है तो वो सेम एज इट इज वही इक्वेशन अप्लाई कर दो, वही इक्वेशन मेरे को दिखा दो, दैट्स इट, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इस इक्वेशन को क्लोज करता हूँ और एंटर कर देता हूँ और इसको नीचे तक कॉपी पेस्ट कर देता हूँ सब में। तो अब आप यहाँ देखोगे कि जो अप्रैल वाला है थर्टीएथ अप्रैल, वो मेरा फर्स्ट क्वार्टर बन गया और जनवरी वाला जो है फोर्थ क्वार्टर बन गया, इस तरीके से। अब सेम चीज अगर आपको इसके सामने ये जैसे मैंने क्वार्टर 2023 कुछ भी ऐड करवाना हो तो अब आप इसके आगे और पीछे एंड फंक्शन को यूज करके उनको कर सकते हैं। जैसे कि मैं इससे पहले यहाँ पर ऐड कर देता हूँ डबल कोटेशन में Q T R double quotation और एंड फॉर्मूला और एंटर, तो देखिए क्वार्टर फोर आ गया। बट क्यू टी आर के बाद कुछ स्पेस या कुछ डैश होना चाहिए ना, तो मैं यहाँ पर इस फॉर्मूले में डैश डाल देता हूँ, ये लीजिए, अब ठीक है। तो देखा ये फॉर्मूला बन गया। और कुछ अगर आपको देखना है तो हम आज की डेट डालते हैं तेरह अगस्त, तो ये तेरह अगस्त डल गई और ये फॉर्मूला नीचे कॉपी पेस्ट किया तो देखिए वो क्वार्टर टू में आ गया अगस्त, यानी कि अप्रैल मई जून जो है फर्स्ट क्वार्टर हो गया, जुलाई अगस्त सितंबर सेकंड क्वार्टर हो गया, तो अगस्त जो है वो सेकंड क्वार्टर में जंप कर गया इस तरह से। तो ये है दोस्तों बेसिक फॉर्मूला या फिर कहे तो एडवांस फॉर्मूला है इस सीरीज का कि क्वार्टर को कैसे कैलकुलेट करते हैं एक्सेल सीट में। आई होप आपको ये फॉर्मूला अब आ गया होगा। तो प्लीज यार वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप न्यू हैं इसी तरह के और वीडियोस पाना चाहते हैं हमारे चैनल पर, इस तरह के बहुत सारे ढेर सारे वीडियोस आपको मिलेंगे, तो प्लीज़ चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा, हमारी थोड़ी सी मोटिवेशन इंप्रूव होती है इससे, तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक please take care, be safe, keep learning and good bye.